हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक और नया चैप्टर। चैप्टर का नाम है वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है। और ये जो चैप्टर जो है ये सेकंड सेमेस्टर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यानी कि आपको तीन चैप्टर सेलेक्ट करने हैं, इनमें से एक चैप्टर हो सकता है वेस्ट मैनेजमेंट, जो कि बहुत ही आसान चैप्टर है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चों, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको। तो चलिए शुरू करते हैं introduction, impact of waste accumulation. तो बच्चों, दुनिया में जहां भी लाइफ है, यानी कि जहां भी जीवन है, वहां पर एक्टिविटी होंगे, और जहां पर एक्टिविटी होंगे वहां पर वेस्ट जनरेट होंगे, ठीक है। और अगर हम देखें बायोस्फीयर में या फिर कहो हमारा अर्थ में जो नेचुरल वेजिटेशन है, यानी कि प्लांट्स है, एनिमल्स है और इंसेक्ट है, ये क्या करते हैं, ये भी वेस्ट जनरेट करते हैं, ठीक है। आपको पता है किस तरह से ये वेस्ट जनरेट करते हैं, और इनके जो वेस्ट होते हैं वो ऑटोमेटिकली खुद ब खुद रिसाइकल्ड हो जाते हैं बाय द नेचुरल प्रोसेस, ठीक है। अब हो सकता है कि सॉइल उसे एब्जॉर्ब करे या फिर कंज्यूम करे या फिर ये एटमॉस्फेयर में किसी गैस का फॉर्म में ये मिल जाए, ठीक है। और अगर हम अदर हैंड में देखें तो जो ह्यूमन बीइंग का जो एक्टिविटीज़ है वो डायरेक्टली डिपेंड करता है, डायरेक्टली रिलेटेड होता है किससे, ह्यूमन डेवलपमेंट पे, बोथ टेक्नोलॉजिकली और सोशली। यानी कि जो ह्यूमन का एक्टिविटीज़ होता है ह्यूमन डेवलपमेंट पर डिपेंड करता है, टेक्नोलॉजिकली वो कितना डेवलप है और सोशली कितना डेवलप है। और, और उस तरह से ये ह्यूमन क्या करते हैं, ये बहुत तरह के वेस्ट को जनरेट करते हैं। हो सकता है वो इंडस्ट्रियल वेस्ट हो या फिर हो सकता है किसी भी तरह का वेस्ट हो। तो जो ह्यूमन जनरेट करते हैं, जो वेस्ट जनरेट करते हैं, वो सॉलिड के फॉर्म में भी हो सकते हैं, लिक्विड के फॉर्म में भी हो सकते हैं और गैसेस के फॉर्म में भी हो सकते हैं। जैसे कि प्लास्टिक हो गया वो सॉलिड के फॉर्म में, केमिकल्स हो गए वो लिक्विड के फॉर्म में, ठीक है, इफ्लुएंट्स, न्यूक्लियर वेस्ट। तो ये सारे जो वेस्ट है ये सारे ह्यूमन जनरेट करते हैं और ये सारे वेस्ट जो है वो नेचुरली रिसाइकल नहीं होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों सवाल ये आता है कि व्हाट इज वेस्ट, वेस्ट क्या होता है। अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया व्हाट इज वेस्ट, तो आप क्या लिखोगे? So waste is nothing but waste is useless और unwanted material that has no further use. यानी कि वेस्ट वो यूजलेस, वो अनवांटेड मटेरियल है जिसको फर्दर हम उसे इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं और उसे हम कहीं पर फेंकने वाले हैं, ठीक है, दैट इज कॉल्ड वेस्ट. और इसी को हम थ्रस का नाम से भी जानते हैं, रबिश भी कहा जाता है, इसे रिफ्यूज भी कहा जाता है और इसे गार्बेज जंक भी कहा जाता है, ठीक है। अब तो यहाँ पर सवाल ये आता है कि जो वेस्ट होता है वो जनरेट कैसे होते हैं। तो वेस्ट जनरेट हो सकते हैं रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्शन के दौरान, ठीक है। यानी कि एग्जाम्पल मान लीजिए कि हम रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, जैसे कि हम आयरन ओर को एक्सट्रैक्ट कर रहे थे, तो जब हम आयरन ओर को from the interior earth जब हम एक्सट्रैक्ट करते हैं तो उससे बहुत सारा अनवांटेड चीज़ें निकलता है, तो दैट इज आल्सो.
और दूसरा क्या है बच्चों, जब हम रॉ मटेरियल को प्रोसेसिंग करते हैं इंटरमीडिएट गुड के लिए या फिर फाइनल प्रोडक्ट के लिए, तो उस दौरान भी क्या होता है, उस दौरान भी वेस्ट जो है क्या होता है, प्रोड्यूस होता है। उसके अलावा जब हम फाइनल प्रोडक्ट को कंज्यूम करते हैं और कंज्यूम करने के बाद भी उससे वेस्ट जनरेट होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि हमने हमने क्या किया, हमने बिस्किट खाया, तो बिस्किट खाने के बाद हमने क्या किया, हमने पैकेट को फेंक दिया, ठीक है। हमने क्या किया, हमने बनाना खाए और बनाना का जो छिलका हमने फेंक दिया। तो इस तरह से जब हम जो फाइनल गुड्स को भी हम जब कंज्यूम करते हैं उसके बाद उससे वेस्ट निकलता है। कोई भी चीज़ आप पकड़ सकते हैं, जैसे कि कपड़े पकड़ लीजिए, अगर आप कपड़े आपने कपड़े खरीदे और आपने कपड़े को पहना, ठीक है, कुछ समय बाद वो फट जाएगा, पुराना हो जाएगा, तो आप उसे फेंक देंगे तो वो क्या बन जाएगा, वेस्ट बन जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा और भी ऐसे एक्टिविटीज है ह्यूमन एक्टिविटीज जिससे वेस्ट जनरेट होते हैं, ठीक है। तो बच्चों टेक्नोलॉजीज में बहुत ही ज़्यादा एडवांसमेंट आ रहा है, ठीक है, और लोगों का लाइफ अपग्रेड हो रहा है, ठीक है, सिटीज़ एक्सपांड हो रहे हैं, ठीक है, पॉपुलेशन ग्रोथ होने के कारण सिटी एक्सपांड हो रहे हैं और सिटीज़ जो है मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है, सोशो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहे हैं और इसके कारण से बहुत सारे वेस्ट जो है जनरेट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि सिटीज़ बड़े हो गए, ठीक है, वहाँ पर बहुत सारे पॉपुलेशन है, तो जिसके कारण से ज़्यादा पॉपुलेशन मतलब ज़्यादा कंजम्पशन ऑफ गुड और ज़्यादा वेस्ट प्रोडक्शन, ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा वेस्ट प्रोडक्शन हो रहा है। और ये जो सिटीज़ में वेस्ट जनरेट हो रहे हैं इसे मैनेज करना जो है वहाँ के लोगों के लिए एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम हो रही है, स्पेशली अगर हम बात करें तो सॉलिड वेस्ट की, ठीक है। अब क्या होता है बच्चों, मेट्रोपॉलिटन सिटी में दिन ब दिन, ठीक है, हर दिन जो वेस्ट प्रोडक्शन जो वो मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं, ठीक है, और आज का समय में बहुत सारे अमाउंट में जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है वो जनरेट होते हैं। अब बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट वो वेस्ट होता है जो आ, क्या होता है नेचुरली वो क्या होता है, डिकम्पोज होता है, सड़ जाते हैं, ठीक है। और बच्चों ये जो अनकंट्रोल वेस्ट है इसका जो असर पड़ रहा है एनवायरनमेंट वो, वो बहुत ही डिजास्टरस है, बहुत ही खतरनाक है, ठीक है। अब बच्चों ये जो वेस्ट है ये केवल उस सराउंडिंग को ही इफेक्ट नहीं करते हैं, इसके अलावा भी ये बहुत सारे हेल्थ हजार्ड करते हैं, किसके, एयर, वाटर और लैंड के। यानी कि जो ऑर्गेनिजम्स एयर में है, जो ऑर्गेनिजम्स जमीन में है, लैंड में है, और जो ऑर्गेनिजम्स वाटर में है, इनके हेल्थ पर भी ये क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब बच्चों हमारा देश में यानी कि भारत में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या हो रहा है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होने के कारण से सिटीज एक्सपांड हो गए, मेट्रोपॉलिटन सिटी हो गए और वहां पर पॉपुलेशन खचाखच भरा हुआ और पर्टिकुलर एक दिन में बहुत सारे अमाउंट में वेस्ट निकलता है, ठीक है। अब इस वेस्ट को डिस्पोज करने के लिए स्पेस नहीं है, बिकॉज कम होता है, तो ये लोग क्या करते हैं, जहां तहां इसे वेस्ट को डिस्पोज कर देते हैं और ये बहुत ही बड़ा एक इशू है हमारा कंट्री का।
लेकिन फिर भी बच्चों कहीं कहीं कम्युनिटी डस्टबिन कलेक्शन के लिए वहाँ पर प्लेस्ड किए गए हैं इंडिया में बहुत सारे जगहों पर, लेकिन उसे भी प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन नहीं किया गया, प्रॉपर तरीके से उसे इंस्टॉल नहीं किया गया, जिसके कारण से लोग क्या करते हैं, इधर उधर जहाँ तहाँ खुले में क्या कर देते हैं, वेस्ट को डंप कर देते हैं, वेस्ट को गंदे को ढाल देते हैं। और ये जो सॉलिड वेस्ट एक्यूमुलेट होते हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं डिकम्पोज होने के लिए। और बच्चों ये जो सॉलिड वेस्ट एक्यूमुलेट जो हुए हैं वो क्या हो जाता है, डिकम्पोज होना शुरू हो जाता है, सड़ना शुरू हो जाता है, फिर क्या करते हैं वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते हैं। तो बच्चों अब सवाल ये आता है कि जो वेस्ट एक्यूमुलेट होते हैं, यानी कि पर्टिकुलर किसी जगह पर अगर वेस्ट एक्यूमुलेट होता है तो उसका क्या क्या इंपैक्ट पड़ता है। अब वेस्ट एक्यूमुलेशन का मतलब क्या है बच्चों, वेस्ट एक्यूमुलेशन का मतलब होता है वेस्ट का जमा हो जाना, ठीक है। तो सबसे पहला जो इंपैक्ट होता है वो होता है स्पॉइलेज ऑफ लैंडस्केप, यानी कि जो पर्टिकुलर जिस सिटी में, जिस टाउन में या फिर जिस एरिया पर ये वेस्ट का हीप बना हुआ है, यानी वेस्ट फेंका हुआ है, उस रीजन का जो लैंडस्केप है वो बहुत ही गंदा लगेगा, मतलब देखने में अच्छा नहीं लगेगा, गंदा लगेगा, ठीक है। सो लैंडस्केप को क्या करता है, स्पॉइल करता है, ठीक है। और आपको पता है जो ये जो वेस्ट है उसे ओपनली फेंका जाता है, पूरा ओपन होता है सिटीज़ में, बड़े बड़े सिटीज़ में, और जिसके कारण से लैंडस्केप का ब्यूटी जो है वो खराब कर देता है। उसके अलावा और भी बहुत सारे डैमेज करते हैं एनवायरनमेंट पे। और जो वेस्ट वहाँ पर सड़ रहे हैं, मान लीजिए पर्टिकुलर एक रीजन पर वहाँ पर क्या हुआ है, वेस्ट का एक्यूमुलेशन हुआ है, बहुत सारा वेस्ट जमा है, और वहाँ पर जितने भी वेस्ट सड़ रहे हैं ये बन जाते हैं ब्रीडिंग ग्राउंड। ये ब्रीडिंग ग्राउंड मतलब बच्चा पैदा करने का जगह, किसका, स्पेशली इंसेक्ट का, फ्लाइज का और मॉस्किटोज का। ये क्या करेंगे, वहाँ पर जाएंगे और बच्चा पैदा करेंगे। और क्या होगा बच्चों, ये सारे मॉस्किटोज, इंसेक्ट, फ्लाइज जो है वो क्या करेंगे, वो उस आसपास रहने वाले जो लोग हैं उनको क्या करेंगे, बीमार कराएंगे, ठीक है। आपको पता है किस तरह से ये बीमार कराते हैं, ठीक है। और जो वेस्ट इंडस्ट्रीज से या, या फिर माइंस से या फिर हॉस्पिटल से निकलते हैं बच्चों, ये सारे वेस्ट में टॉक्सिक मटेरियल प्रेजेंट होते हैं। टॉक्सिक मतलब पॉइजनस मटेरियल प्रेजेंट होते हैं, जो कि जमीन का जो फर्टिलिटी है उसको भी खत्म कर सकता है। और उसके अलावा ये सारे वेस्ट जो कि इंडस्ट्री से और माइन से, हॉस्पिटल से निकले हैं, ये ग्राउंड वाटर को भी क्या करेंगे, स्पॉइल करेंगे। ग्राउंड वाटर मतलब वो पानी जो जमीन का अंदर है, ठीक है। तो ये जितने भी मटेरियल यानी कि वेस्ट मटेरियल इन सारे चीज़ें से निकलते हैं, ये क्या हो जाता है, सीप होके नीचे जाके उस जमीन का जो यानी कि अंडरग्राउंड वाटर के साथ मिल जाता है, तो उसे भी वो क्या कर देते हैं, स्पॉइल कर देते हैं, ठीक है। और उसके अलावा बच्चों ये फूड चेन में भी एंटर कर सकते हैं पानी और सॉइल के थ्रू से, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है बच्चों, हमें इफिशिएंटली वेस्ट को मैनेज करना है ताकि हम लैंडस्केप का स्पॉइलेज को भी रोक सके और उसे रिसाइकल करके जो भी वेस्ट है उसे रिसाइकल करके फिर से दोबारा एक यूजफुल प्रोडक्ट में हम बदल सके।